स्टार्ट सभापती महोदय, वित्यमंत्री महोदय के बजट भाशन पर कई माननी सदस्य अपने विचार व्यक्त कर चुके हैं कुछ सदस्यों ने वित्यमंत्री महोदय के सामने बड़े अच्छे सुजाव भी रखे हैं मैं भी सदन को इस सम्बंद में अपने विचारों से अवगत कराना चाता हूँ सरुप्रथम मैं कर ढाचे के बारे में अपने विचार रखना चाता हूँ बजट में करों में कुछ छूट दी गई है लेकिन कुछ वस्तों पर कर बड़ा दिये गए हैं जो आम आदमी के प्रयोग में नहीं आती है वित्मंत्री द्वारा करों में जो राहतें दी गई है उससे गरीबों को कुछ लाब होगा इसमें मुझे संदे है मेरे विचार से भारत की कर प्रनाली को बहुत सरल बनाया जाना चाहिए कर इस प्रकार से लगाए जाने चाहिए जिससे आम लोगों पर इसका प्रभाव ना पड़े हम देखते हैं कि सरकार किसी वस्तू पर थोड़ा कर लगाती है लेकिन बाजार में उसके दाम बहुत बढ़ जाते हैं गर बढ़ाने के साथ साथ सरकार को यह भी कहना चाहिए कि किस किस वस्तू के दाम नहीं बढ़ाए जाएंगे सरकार यदी ऐसा नहीं करती है तो वस्तू के दाम बढ़ते जाते हैं और सरकार उसे रोक नहीं पाती है सरकार को ऐसे कदम उठाने चाहिए जिससे देश की गरीब जनता को लाब मिल सके महोदे यह प्रसनता की बात है कि सरकार का ध्यान मूल्यों के बढ़ने पर पूर्ण रूप से है इस बात के लिए सरकार प्रयास भी कर रही है भविश्य में मूल्यों में रिदी ना हो बजट में इस बात का भी वर्णन किया गया है कि जो असंतुलन है उसको भी दूर करने का प्रयास किया जाएगा यह बहुत ही सराहनिय कार्य होगा और मेरी समझ में इससे देश का विकास होगा हमारा देश क्रिशी प्रधान देश है देश की अर्थ व्यवस्था क्रिशी पर निर्भर करती है बजट में किसानों के लाब के बारे में कोई जिक्र नहीं किया गया है किसान मेहनत से अपने खेत में अनाज पैदा करता है सरकार को चाहिए कि किसान के अनाज को बेचने की अच्छी विवस्था कर दे और उन्हें उचित मूल्य दिला दे इससे किसान अपने खेत में पैदावार बढ़ाने का प्रयास कर सकते हैं मैं मंत्री महोदे से निवेदन करना चाहता हूं कि बजट में कुछ संशोधन करने पर विचार किया जाए और उसमें ऐसे निर्ने लगाए जाए ताकि देश में जिस उदेश्य के लिए प्रजातंत्र है वह पूरा हो सके स्टॉप